asaduddin owaisi साहब हमारे साथ इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन साहब भी मंच पर इस वक्त हैं। अगर आप दोनों लोग चाहेंगे कि आपस में संवाद करें तो मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा, वरना दोनों से जो मेरा सवाल है वो building new india, जो हमारे इस कार्यक्रम का कॉन्सेप्ट है कि देश की तरक्की में किस तरह से योगदान होना चाहिए AIMIM का या भारतीय जनता पार्टी का या दोनों राजनेताओं का, उस विषय पे मैं इंडिविजुअल संवाद आप दोनों से कर सकता हूं। लेकिन एक प्रश्न जो बुनियादी है शाहनवाज हुसैन साहब, ये कहा जा रहा है कि प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है, इसलिए फिर मुस्लिम दूसरी पार्टियों की तरफ जाने की कोशिश करता है।
देखिए, कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर asaduddin owaisi साहब जहाँ से चुनाव लड़ते हैं वहाँ पर मुस्लिम आबादी बड़ी तादाद में, और इनकी पार्टी का नाम ही है कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, यानी वहाँ ऑप्शन नहीं है दूसरा, नाम से ही मुसलमानों को इत्तेहाद करने की पार्टी, तो उनको वो तो जीतते ही हैं। और मैं भी जहाँ सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी है किशनगंज, वहाँ से भी मैं जीता हूँ। और जो ओवैसी साहब ने कहा कि कम जहाँ आबादी है, तो भागलपुर से जब मैं 2 बार जीता तो वहाँ तो 15% मुस्लिम आबादी थी, वहाँ से भी मैं जीता। है कि जो पॉलिटिकल पार्टी है जिस वो रिप्रेजेंटेशन कितना दे रही है, क्यों दे रही है। हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में उन्होंने इशारा किया कि हमारे यहाँ कोई इलेक्ट होके नहीं आया। मैं तो 13वीं, 14वीं, 15वीं इन्हीं के साथ लोकसभा में मेंबर रहा हूँ और पार्लियामेंट में रहा हूँ। अभी मैं स्टेट की जिम्मेदारी में हूँ। मैं मानता हूँ कि जो पार्टियाँ बहुत ज़्यादा मुसलमानों के नाम पर सियासत करती हैं वो मुस्लिम का वोट तो ले लेती हैं, लेकिन जब वो उम्मीदवार खड़ा करती हैं तो बीजेपी की तरफ वोट ट्रांसफ़र नहीं करा पाती। मैं भागलपुर से जब लड़ा या जब मैं किशनगंज से लड़ा तो मुझे मेरी पार्टी का 100% जो वोट मिलता है वो मुझे मिला, लेकिन अन्य पार्टियां जैसे उत्तर प्रदेश में वो सिर्फ नाम के लिए हमने 100 उम्मीदवार दे दिए, हमने 200 उम्मीदवार दे दिए। पिछला यूपी का चुनाव याद होगा, तो वो उनको उम्मीदवार देने से या एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या एक एमएलए बनने से कोई तकदीर और तस्वीर बदल जाएगी, ऐसा नहीं है।
जी
ये सही है जो ओवैसी साहब पहले कह रहे थे कि पढ़ाई में कहाँ है वो, एजुकेशन में कहाँ है, जॉब में कहाँ है। तो आप देखिए, सर्व शिक्षा अभियान आया अटल बिहारी वाजपेयी जी का, तो सबके लिए आया। आज अगर जितनी भी पॉलिसीज है गवर्नमेंट की, वो ज़ात मज़हब के नाम पे नहीं है। गरीबी रेखा के नीचे जो लोग हैं उनको पक्का मकान मिलेगा, गैस सिलेंडर मिलेगा, उनको आयुष्मान भारत का कार्ड मिलेगा। उसमें हम गिनती नहीं बताते। भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं कहती कि हमने इतने को दिया और इतने को नहीं दिया। हम कहते हैं जो गरीब है वो हमारा है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो। इस चश्मे से हम सियासत नहीं करते। ओवैसी साहब उनको जिम्मेदार बताएं जो लोग हुकूमत में रह के जिन्होंने काम नहीं किया है। हम लोग तो हुकूमत में रहकर एक मिसाल दे दें कि कोई भी एग्ज़ाम है, नरेंद्र मोदी जी ने तो कहा कि अगर जितने भी इंटरव्यूज़ हैं वो ख़त्म कर दिए, और जब एग्ज़ाम होता है तो उसमें किसी को पता ही नहीं होता कि किसी का नाम क्या है, वो पता नहीं होता, कोई दिलीप तिवारी है कि शाहनवाज हुसैन, ये नहीं पता होता है।
जी।
तो जब मसावत होगा, ट्रांसपेरेंसी होगी, ईमानदारी होगी, तो सबका भला होगा। और यही काम हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, जब पॉलिटिक्स सियासत होती है तो उस वक्त कई लोग हैं इस मुल्क के जो मानते हैं कि उनका कॉन्ट्रैक्ट है इस कम्युनिटी के साथ, ये कम्युनिटी तो हमारे साथ ही रहेगी, ये कम्युनिटी हमारे साथ रहेगी। हम तो कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
तो ओवैसी साहब, आप इन्हें टक्कर देने आए हैं जो सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की बात करते हैं, या उन्हें टक्कर देने आए हैं जो कॉन्ट्रैक्ट पे लेते हैं मुस्लिमों को, लेकिन बाद में उनके हाल पे छोड़ के चल देते हैं?
देखिए, मैं आपका जो ओरिजिनल सवाल था उसका जवाब दे देता हूं पहले कि न्यू इंडिया की आपने बात की, मुसलमानों का न्यू इंडिया में क्या रोल होना चाहिए, ये आपका सवाल था ना पहले।
जी। नहीं, मैंने ये सवाल पूछा कि AIMIM का क्या योगदान है, क्या विजन है। आप अकेले मुसलमानों पे क्यों आ जाते हैं? मैंने तो कहा कि आपका क्या योगदान है अध्यक्ष के नाते, पार्टी के नाते।
चलिए, हमारी पार्टी का भी आपको सुना देता हूँ।
जी।
देखिए, अगर आप तारीख़ का, भारत की तारीख़ का मुताला करेंगे तो भारत में जो मुसलमान है वो एक सिविलाइजेशन का हिस्सा रहा है। और दूसरी बात यह है कि हमारा मुसलमानों का वजूद, मुझे ये कहना पड़ रहा है, आपको तकलीफ़ हो रही होगी कि मुसलमानों पर क्यों आ रहे हैं, हमारा वजूद तो हमेशा भारत के लिए रहा है। तीसरी बात यह है कि हकीकत यह है कि सन 57 की जंग आज़ादी मुसलमानों के उलमाओं के फतवे से शुरू हुई। उस वक्त तो कोई इस तरह के लोग नहीं थे जो आज हमको नेशनलिज्म का सर्टिफिकेट देना चाहते हैं। और तीसरी बात यह है कि भारत में जितने ख़ब्रस्तान हैं वो हमारी वफ़ादारियों की निशानियां हैं।
चौथी बात, पांचवी बात यह है कि हमने भारत की जमहूरियत को मजबूत किया है, इलेक्शन में हम हिस्सा लेते हैं और हमको हमारा हिस्सा नहीं मिलता। ये भी हकीकत है कि भारत के मुसलमानों को पिछले 75 साल में मलियाना मिला, मेरठ मिला, हाशिमपुरा मिला, नेल्ली मिला, भागलपुर का फसाद मिला, अलीगढ़ में एक तालों का बिजनेस बर्बाद कर दिया गया, भागलपुर में जो रेशम बनता था वो ख़त्म कर दिया गया, गुजरात मिला, और अब आसाम में मोइनुल हक की लाश के ऊपर एक फोटोग्राफर कूदता है और हमको क्या मिलता है? मुसलमानों को फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल मिलते हैं। और अब बिहार सरकार जो है एक कोर्ट के जजमेंट का हवाला लेकर बॉर्डर एरिया में इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है, बिहार सरकार कहती है। अब मुझे बताइए कि सीवान में कौन सा बॉर्डर लगता है बिहार में? तो ये अगर आप न्यू इंडिया बनाना चाहते हैं तो ये न्यू इंडिया में आप एक क्रिकेट प्लेयर पर शक करते हैं, 11 की टीम में 11 परफॉर्म नहीं करते, उसमें एक मुसलमान है, आप न्यू इंडिया में उसको गाली देते हैं।
नहीं, जो करते हैं उनको इस मंच से जवाब है।
तो ये जो न्यू इंडिया की आप
उनकी जिनके दिमाग में जहर भरा है उनका क्या इलाज है? जो मोहम्मद शमी पे शक करते हैं
सुनिए, हम तो आप जवाब दीजिए, हम नहीं सुनिए,
वो
नहीं जहर,
जी जी, जो मोहम्मद शमी पे शक करने वाले लोग हैं, मैं तो खुद कह रहा हूं
अब आप सुन लीजिए जरा बात हमारी। देखिए, आप शाहनवाज को इंटरप्ट नहीं करें, आप मुझे इंटरप्ट कर।
जी, नहीं इंटरप्ट नहीं कर रहा हूं, मैं तो आपकी बात को और आगे बढ़ा रहा हूं।
मेरे दोस्त, आपने शाहनवाज साहब को बड़ा आराम से इत्मीनान से सुने, ऐसी इन्होंने क्या बात कर दिया कि आपको इंटरप्ट करना पड़ रहा मुझे।
आप कह रहे हैं मोहम्मद शमी के खिलाफ जो हुआ उसकी निंदा करता हूं भाई साहब। आपके साथ जो कह रहे हैं मैं आपकी बात आगे बढ़ा रहा हूं, आप अपनी बात बढ़ा दीजिए, मैंने टोका नहीं आपको बस।
अरे सुन तो लीजिए ना, अगर मैं आपकी, अरे सुन तो लीजिए ना, मुझे यकीन है कि आपको अपनी आवाज़ से बड़ी मोहब्बत दिख रही मुझे, तो हम आपकी आवाज़ सुनने तो नहीं आए ना, आप हमारी आवाज़ सुनने आए हैं।
जी जी जी,
सुन लीजिए ज़रा, आप सुन तो लीजिए, तकलीफ तो होगी आपको क्योंकि सच्चाई है पूरी है।
नहीं, ये आप कैसे तय कर लेते हैं कि मुझे तकलीफ होगी?
अब रहा सवाल हमारे दोस्त शाहनवाज साहब का, भाई शाहनवाज साहब को एक यूनियन,
हम देखिए आपको भी मंच पर आमंत्रित कर रहे हैं असदुद्दीन साहब, और आपकी आवाज सुनने के लिए आमंत्रित करते हैं।
अरे तो आप बार बार इंटरप्ट कर रहे हैं तो बोलना पड़ेगा ना।
आप पहले कह देते हैं कि आपको तकलीफ हो रही होगी, ये आपने तय कर लिया।
अरे मेरे दोस्त, आपने मुझे
आप हमारे मेहमान हैं भाई, हमारे मेहमान बोलेंगे तो हमें तकलीफ क्यों होगी, खुशी होगी भाई साहब।
अरे
जी, आप ये मान के चलिए कि जो आप बोल रहे हैं मुझे खुशी हो रही है।
जो लोग आपका प्रोग्राम देख रहे हैं वो इस बात को तय करेंगे कि आप कितना बोले और मैं कितना बोला।
आप बोलिए आप।
मैं उन
जी
अच्छा चलिए, आपको खुशी हो रही है, बड़ी अच्छी बात है। अब इस पे गुलाब जामुन खिलाएंगे आपको जब मिले तो। अब आप सुन लीजिए और एक बात।
जी,
आप हमारे दोस्त शाहनवाज साहब बात कर रहे थे, अरे भाई आप सिविल एविएशन का कैबिनेट मंत्री, उसको बीजेपी ले जाकर बिहार में एमएलसी का बनाकर मिनिस्टर बनाती है। शाहनवाज साहब को टिकट नहीं देते, अब वो हमारे दोस्त हैं, इंशाअल्लाह हमारी दोस्ती उनसे रहेगी, मगर सवाल ये पैदा होता है कि बीजेपी के 300 एमपी में एक भी मुसलमान क्यों नहीं जीत पाता, इसका जिम्मेदार कौन है? अच्छा, रहा सवाल, हमारे फाजिल दोस्त ने भी बात कही कि सबका साथ सबका विकास। मैंने आरटीआई एप्लीकेशन डाला कि उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना में, आवास योजना में, ग्रामीण में 3 साल में कितने मुसलमानों को घर मिला। मैं आज जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि